NewsClick में आपका स्वागत है। कश्मीर में 5 अगस्त के बाद जिस तरह की स्थिति पैदा हुई है उसके बारे में आज हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं Jammu Kashmir coalition of civil society के पेट्रन परवेज़ इमरोज़, जो कि प्रैक्टिसिंग लॉयर भी हैं और 40 साल से सिविल लिबर्टीज़ के मामले पर काम करते रहे हैं जम्मू कश्मीर में। परवेज़, आपका स्वागत है न्यूज़ क्लिक में।
Thank.
सबसे पहले मेरा सवाल परवेज़ आपसे है कि 5 अगस्त के बाद जो स्थिति रही है, तो एक एज अ एक लॉयर के, एक वकील के तौर पर, एक सिविल लिबर्टीज़ एक्टिविस्ट के नज़र से आ, क्या जुडिशरी का कोई रोल रहा है 5 अगस्त के बाद की जो सिचुएशन पैदा हुई है उसमें, और किस रूप में आज वो काम कर रही है?
नहीं, जुडिशरी का तो ये है कि <clears throat> देखिए कश्मीर में पहले ये अगर हम देखें 2008 जब अमरनाथ का हो गया, 2010 जब वो मचल का एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग के बाद, फिर 2016 में बुरहान वानी के बाद तो बहुत मेनू चला ये प्रोटेस्ट डिमॉन्स्ट्रेशंस। तो इस साल 2019 में जो ये हुआ है उसके बाद क्योंकि इस दफ़ा government was already very prepared, तो उनने क्या प्रिपरेशन का ये था कि they had to control, क्योंकि अगर हम देखें पाँच अगस्त से पहले जो प्रिपरेशन हो रही थी, huge deployment of the CRPF, हमने तो देखी है वहाँ मिलिटराइजेशन जो कश्मीर में है वो तो हम देख रहे हैं तीस साल से, लेकिन जो इस दफ़ा जो ओ मोर एंड मोर इजाफा हो गया, now you have the army personnel CRPF in all the streets, her field में एवरीवेयर you are seeing.
इजाफा हुआ इस साल,
तो इस दफ़ा जो है कि इंस्टीट्यूशन जो स्टेट के थे जी, इस दफ़ा जो है कि it was with a difference, right?
बंकर्स भी वापस दोबारा आए हैं। नहीं, क्या क्या डिफरेंस नजर आ रहा?
डिफरेंस ये था फॉर एग्जांपल ये कि जो कंट्रोलिंग मैकेनिज्म ऑफ स्टेट का था वो बहुत इंटेंसिफाई हो गया। आप तो जुडिशरी की बात कर रहे हैं कि जुडिशरी तो वैसे भी आ, <clears throat> क्योंकि कम्युनिकेशन ब्लॉकेड है, आप क्लाइंटों के साथ कांटेक्ट नहीं कर सकते, तो ये है कि they don't know hearing कब हो रही है, क्या है। पूरा जो judicial system and other system जो है, जिसमें कि स्कूल्स भी आते हैं, जिसमें कि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स भी आते हैं, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स भी आते हैं, क्योंकि जुडिशरी का जो है वो एक it is the only institution to protect the civil liberties, जहाँ के एक वाहिद इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे कि जो लोग जो पकड़े गए हैं वहाँ पे they can go to approach.
for the habeas corpus या फॉर गेटिंग रिलीज्ड नो तो उसमें जो है कि जुडिशरी में अभी जो हमारी इंफॉर्मेशन है तो वो वहाँ पे हेबियस कॉर्पस पिटिशन तो फाइल हुई है वहाँ पर 350
केवल हाई कोर्ट में?
सिर्फ हाई कोर्ट में। बाकी जो है जो लोअर कोर्ट और हाई कोर्ट में जो बाकी मैटर्स हैं वो पार्टिसिपेट नहीं करते, लॉयर्स कोर्ट में नहीं जाते वहाँ पे, उनने सस्पेंड किया वर्क। तो उसमें जो है कि
नहीं, वो किस लिए नहीं जा रहे हैं?
they are they are part of that जो मैसिव बाइकॉट Kashmir में जो हो रहा, they are they are they are they are part of that.
अच्छा, अभी बॉयकॉट चल रहा है courts का। नहीं तो courts खुले हैं, कोर्ट्स खुले हैं।
Courts तो खुले हैं वहाँ पे, लेकिन कोर्ट्स का ये है कि सपोज हेबियस कॉर्पस पिटिशन में जो कोर्ट्स का रोल है दैट इज़ वेरी डिसअपॉइंटिंग, क्योंकि मसलन ये है कि हेबियस कॉर्पस जो है under the flow of management rules जो है हाई कोर्ट के, it has to बी, इसको डिसाइड करना चाहिए चार वीक्स में।
मसलन हिंदुस्तानी है
तो चार वीक्स में जो नोटिस वहाँ पे देते हैं कोर्ट, वो भी कम्युनिकेट नहीं होते वहाँ पे। तो एक मैटर जो है according to flow of management rules high court का, जो कि हेबियस कॉर्पस जो है बंदों को बंद किया पब्लिक सेफ्टी एक्ट में, ये चार हफ्तों में ये जो है डिसाइड होना चाहिए। तो उसको चार हफ्ते के बाद क्या चार पाँच छः महीने भी लगते हैं एंड बिकम्स इरेलीवेंट। तो कोर्ट्स का जो है, कोर्ट्स में courts have disappointed the people there, तो वहाँ पे लेकिन पीपल हैव नो ऑप्शन सिर्फ कोर्ट में जाने के लिए। बाकी जो है कि जो और जिस हिसाब से अरेस्ट वहाँ हुए हैं, देखिए वहाँ पे Kashmir में एक तो फॉर्म
नहीं, हमारे हिंदुस्तान के गृह मंत्री का कहना है कि 4,000 के लगभग लोगों को उन्होंने पकड़ा था और अब लगभग 1,000 ही बाकी हैं उनकी कैद, उनकी जेलों में।
नहीं, मैं वही आपसे कह रहा हूँ, देखिए एक तो पब्लिक सेफ्टी एक्ट में जो फॉर्मल अरेस्ट है, दूसरा है 107 जो है ये जी बीच ऑफ पीस कर रहे हैं उसमें अरेस्ट है, राइट। लेकिन जो सबसे बड़ी तादाद जो लोगों की है और ख़ासकर जिसमें कि यंग लोग आते हैं, जिसमें कि जुवेनाइल्स आते हैं, वो बच्चे, वो है जिनको कि इनफॉर्मली अरेस्ट करते हैं वहाँ पे, जो पुलिस थानों में, जो गाँव में, वहाँ पे अरेस्ट करते हैं उनको, उनसे एक्सटॉर्शन करते हैं पुलिस वाले या जो वहाँ पे उनको टॉर्चर करते हैं।
बच्चे भी हैं,
एंड there are बहुत से केसेस हैं जहाँ पे कि टॉर्चर जो एक नया इनोवेटिव वेज ऑफ टॉर्चर के, मतलब जो भी डिटेन्यूज हैं और बच्चों को भी टॉर्चर वगैरह करते हैं वहाँ पे, तो वो तो बड़ा एक बड़ा डिस्टर्बिंग थिंग है।
बच्चों का, बच्चों का टॉर्चर।
लेकिन एक चीज़ जो गवर्नमेंट के लिए, क्योंकि गवर्नमेंट ने कम्युनिकेशन को ब्लॉकेड किया और जो मीडिया वाले और ख़ासकर हम जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं तो हम तो वहाँ नहीं जा सकते क्योंकि आप जा नहीं सकते साउथ में। There is huge presence of army और ख़ासकर अगर आप जाएं वहाँ तो I mean वो मुमकिन नहीं है, वेरी वेरी डिफ़िकल्ट है, बड़ा ख़तरा है वहाँ पे।
एक खतरा है जाना, खतरा है,
और ख़ासकर अगर हम देखें साउथ में जो बहुत से जो नौजवान लोग हैं वहाँ पे, जो लड़के हैं वहाँ पे, वो तो अपने घरों में भी नहीं रहते। वो तो शाम को कहीं किसी गांव, कहीं किसी रिश्तेदार के पास, कहीं कहीं जाता है वहाँ पे। तो this a huge जो हमने, मैंने तकरीबन thirty more than thirty year जो ह्यूमन राइट वर्क कंपेन किया है, डॉक्यूमेंटेशन किया है, लेकिन इस लेवल का फेयर जो है वो it was कभी नहीं, वो अनप्रेसिडेंटेड या एंड it was एक इंस्टीट्यूशनलाइज था वहाँ पे, राइट।
कभी नहीं देखा।
तो ऐसे हालात में ये है कि वहाँ पे जो सच्चाई है वहाँ की, जो ट्रुथ है वहाँ पे, और जबकि पूरा सिस्टम आपको इनएक्सेसिबल बना दिया वहाँ पे विक्टिम के, और विक्टिमों की हमारी प्रॉब्लम ये है कि विक्टिम भी कोऑपरेट नहीं करते हैं because of fear, क्योंकि अगर वो कोई आपके आपकी कोई शेयर करेंगे पहले तो आपसे मिलेंगे नहीं वहाँ पे, और ख़ुद भी अगर आप वहाँ जा जा सकें वहाँ पे तो there is a huge surveillance there.
उनको डर है,
और उसके बाद जो है दे रिफ्यूज़ कि उनके साथ, क्योंकि उनको पूरा बाद में उनको पुलिस आएगी एंड CRPF आएगी and they will further torture them. या तो ऐसे मामले में जो ये है कि जो इनफॉर्मल अरेस्ट वहाँ पे हुई है, 4,000 जो ये फिगर दे रहे हैं, it is not, it is very at lower stage. जबकि हमारा जो है कि अगर हम देखें कि जिनको 5 दिन के लिए, 6 दिन के लिए या 15 दिन के लिए, वो तो ये एक्नॉलेज नहीं करते ना, आफ्टर ऑल वो भी तो अरेस्ट है वहाँ पे, और वो तो साउथ में नहीं है बल्कि नॉर्थ में भी है वहाँ पे। और जो दो चीज़ें हैं, एक तो एक्सटॉर्शन का है और दूसरा जो है ये टॉर्चर का, it is very, अब अब आ रही हैं स्टोरीज आ रही हैं टॉर्चर की, जो कुछ मीडिया ने रिपोर्ट की थी, लेकिन we fear that जो टॉर्चर के केसेस हैं it will be wide spread.
काफ़ी वाइड स्प्रेड है ये।
या
जिनको जैसा आप बतला रहे हो कि बहुतों को तो फॉर्मल तरीके से उन्होंने चार्ज किया, चाहे वो पीएसए हो या 107 हो, और बहुतों को पकड़ा लेकिन कोई रिकॉर्ड नहीं है उसका, उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो जब वो एक्सटॉर्शन के मतलब किस बुनियाद पर वो एक्सटॉर्शन करते हैं, उनको क्या डर दिखाकर लोगों से पैसा ऐंठा जा रहा है?
भाई देखिए, Kashmir में ये सबसे बड़ा जो एक इन्होंने ये किया कि जो पीएसए, सिर्फ अब पीएसए नहीं है ना कि इसमें जो पीएसए में बंद होगा उसको आगरा ले जाएंगे, उसको प्रयागराज ले जाएंगे, पब्लिक सेफ्टी है, जिसमें कि एक बंदे को जो
पीएसए मतलब पब्लिक सेफ्टी है,
दो साल अब तो अमेंडमेंट की है उसमें छः महीने बंद नज़र बंद कर सकते हैं और ये एक इसमें कोई ट्रायल नहीं है इसमें कोई चार्जशीट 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 नहीं है ये आप बंद करेंगे आप जी आप एक जो अमन के लिए ख़तरा हो और आप सिक्योरिटी के लिए ख़तरा हो तो उसको वो बंद कर रहे हैं हाँ उस नाम से।
नज़र बंद कर सकते हैं, कोई जुर्म नहीं है, कोई जुर्म साबित करने की ज़रूरत नहीं, उस नाम से।
उसमें जो है कि पब्लिक सेफ्टी एक्ट जो है वो तो 350 को किया है लेकिन जो उन्होंने मेजॉरिटी जो इंडिस्क्रिमिनेट वहाँ पे जो ये अरेस्ट कर रहे हैं वहाँ पे तो उनकी तादाद तो थाउजेंड्स में है राइट
ये बताइए कि ऐसे हालात में जहाँ कम्युनिकेशन ब्लॉकेड है, जुडिशरी काम नहीं कर रही है, दोनों वजह से, एक तो कम्युनिकेशन ब्लॉकेड, ट्रांसपोर्टेशन नहीं होने की वजह से लोग आ जा नहीं पा रहे हैं, दूसरी तरफ से एक हड़ताल भी है क्योंकि बार एसोसिएशन के मेंबर्स को उठाया गया है। तो इसका मतलब है कि वो रास्ता, वो दरवाजे भी बंद हैं लोगों के लिए। तो ऐसी हालत में 2008, 2010 और 2016 के मुकाबले में किस तरह की एक स्थिति पैदा हो रही है, किस तरह का एक सिचुएशन डेवलप हो रहा है?
देखिए जो प्रीवियस स्टेशन हुए ना जो अभी हमने बता दिया उसमें एक ये था कि एक एक्सेसिबिलिटी थी वहाँ पे लोग मीडिया खासकर वो वहाँ रिपोर्ट करते थे या लोकल मीडिया करते थे या बाहर से भी जो इंडियन मीडिया थे वो भी उनके जो कर रहे थे वहाँ।
लोकल मीडिया,
लेकिन इस दफ़ा ये हुआ कि मीडिया को उनने गैग किया राइट मीडिया जो वहाँ का है वो पूरा उनको तो पूरा उन्हें you know लोकल मीडिया को और और जो बाहर वाले मीडिया थे तो वो भी आ, उन पे भी बहुत दबाव था बहुत ज़्यादा दबाव था।
लोकल मीडिया को।
जो मेरा एक्सपीरियंस है इतना लोकल मीडिया के जो वर्क कर रहे हैं काम उनको कुछ लोगों ने you know उनने प्रोफेशनली एक करेज दिखाया उनने जो कि इंटरनेशनल मीडिया के साथ थे और उन्होंने जो वहाँ पे प्रोटेस्ट एक हुआ था या जो वहाँ पे टॉर्चर केसेस हुए थे वहाँ पे साउथ में खासकर वो उन्होंने रिपोर्ट करवाई। लेकिन वो एक बिल्कुल मुझे लगता है एक फ़ीसदी है एक शून्य है वो जो पूरा हुआ वहाँ पे। तो पुराने वक्त में जो आठ दस सोलह में तो हो रही थी रिपोर्टिंग और एक पूरा you know mobility थी वहाँ पे। इस दफ़ा तो you are पूरा आपने बंद किया उनको आपने पूरा लोगों को और ख़ासकर जो एक्टिविस्ट है एक तो उनका फेयर भी था कि भाई ये <coughs> क्योंकि
इसमें तुम मतलब कि आशंका क्या है, इसमें डर क्या है कि इस तरह की पाबंदी, इस तरह की कंट्रोल से क्या
नहीं स्टेट के लिए
लोगों के लिए किस तरफ?
लोगों का ये था कि but they will be arrested मतलब उनका यह है कि उनने तो जर्नलिस्टों के ख़िलाफ़ भी केस किया, उनको धमकियाँ दी हैं वहाँ पे। और ये है कि जो अभी आप बात कर रहे थे कि पुलिस जो है टॉर्चर का या एक्सटॉर्शन का मसला जो है, जो मैं अभी कह रहा था आपसे कि पीएसए सिर्फ बंद ही नहीं करना है, बल्कि वो आप आगरा ले, बाकी जगह पे ले ले, तो वहाँ पे पुलिस वाले उनको कहते हैं कि भाई अगर आप हमें पैसे नहीं देंगे तो अगर आप चालीस हज़ार नहीं देंगे या साठ हज़ार नहीं देंगे तो आपको तो फिर छः लाख रुपए लगेंगे वहाँ आगरा जाने में या यूपी में या बाकी जगह पे जाने के लिए।
पैसे नहीं देते। से छुटने में।
And people are paying it. लोग तो वो एक्सटॉर्शन जो है इस वक्त एलिमेंट वाज वेरी बहुत बड़ा था एक्सटॉर्शन का जो।
ऐसे हालात में ये बताइए कि इंडियन मीडिया कंट्रोल होने के बावजूद उसमें जो रिपोर्टिंग या सोशल मीडिया इंडिया में और इंटरनेशनल पब्लिक ओपिनियन, खास करके क्योंकि पिछले दो साल लगातार संयुक्त राष्ट्र संघ के ह्यूमन राइट्स काउंसिल की दो रिपोर्ट्स भी आई हैं Kashmir के ऊपर, इन सबसे कोई असर पड़ता दिखता है आपको?
नहीं, वहाँ के लोग जो है देखिए, एक तो ये है कि इंडियन मीडिया जो है उससे तो बहुत ज़्यादा वो उनको गुस्सा है, बहुत ज़्यादा, खासकर जो इंडियन ये जो कॉरपोरेट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उसका तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे ये एंगर है और जो वो बिल्कुल ग्राउंड रियलिटी नहीं बताते बल्कि अदर वर्जन दिखा रहे हैं।
टेलीविज़न।
उस मामले में यह है कि बाकी इंडियन मीडिया का कवरेज क्या रहा वो वहाँ पता नहीं था, इवन I don't know, क्योंकि अखबार आ नहीं रहे वहाँ पे, जो नेशनल पेपर नहीं आ रहे हैं। और दूसरा ये है कि अगर जो ये फेसबुक या नेट पे है वो एक्सेसिबिलिटी आपको नहीं है तो पूरा पता नहीं है कि इंडियन मीडिया का कवरेज क्या था। लेकिन यहाँ आके पता चला कुछ पेपर्स ने कुछ करेज दिखाया था, कुछ मीडिया में सेक्शन ने, प्रिंट मीडिया ने खासकर। तो बाकी जो है वहाँ पे, लेकिन जो इंटरनेशनल मीडिया का रोल रहा वो वहाँ के लोगों को ये पता चल रहा है कि इंटरनेशनल मीडिया ने, क्योंकि जो रिएक्शन इंडियन इंडियन गवर्नमेंट का आया है इंटरनेशनल मीडिया पे, कि उससे वहाँ पे ये पता चला कि इंटरनेशनल मीडिया का बहुत ज़्यादा you know एक अटेंशन था Kashmir पे, जो जिससे कि इंडियन गवर्नमेंट के लिए एक बहुत बड़ी एम्बेरसमेंट होगी वहाँ पे ये।
हाँ, आज तो
आई थिंक वो था, that was a good, लोगों के लिए अच्छा रहा वो। दूसरा जो आप बात कर रहे हैं कि जो इंडियन सिविल सोसाइटी ग्रुप्स वहाँ पे आ गए, जो कि नाइन्टी से आ रहे हैं, बीच में बंद हो गए, अभी फिर आ रहे हैं, जो कि वहाँ पे खासकर औरतों के ग्रुप्स आए, लॉयर्स ग्रुप आए, हमने इनको फैसिलिटेट किया वहाँ पे। तो वहाँ पे जो है बड़े करेजियस पीपल दे वो आए वहाँ पे। तो उनका जो है विद ऑल जो लोगों का गुस्सा है या बाकी, बट वो मिले उनसे, वो समझते हैं कि नहीं इन लोगों को, हिंदुस्तान के लोगों को जानना बड़ा ज़रूरी है कि Kashmir में क्या हो रहा है। तो वहाँ पे उसको अप्रिशिएट किया गया जो वहाँ पे जो ग्रुप्स आ रहे हैं वहाँ पे, बल्कि हम तो ये कहते हैं कि और ग्रुप अगर वहाँ पे आए तो वो वहाँ पे एक फैक्ट फाइंडिंग कर लें वहाँ, हालांकि बड़ा मुश्किल भी है लेकिन ज़रूरी भी है यू नो फैक्ट फाइंडिंग करना, ताकि जो गवर्नमेंट का जो वर्शन है उसको वो बिल्कुल एक्सप्लोर करें।
थैंक यू आज के लिए इतना ही परवेज़। आगे अगर आप दिल्ली आए तो फिर से आपसे मुलाकात होगी। आज के लिए न्यूज़क्लिक में इतना ही। देखते रहिए न्यूज़क्लिक। अगर आपको कुछ कहना है, कोई टिप्पणी करनी है, ज़रूर हमें लिखें।